न्यू चैनल के माध्यम से आप जितने भी स्रोता बंदू है सभी का मैं पूना एक बार हार्दिक अफिनेंदम बंद स्वागत करता हूँ तो चलिए हमारे बीच में आज है जाउनपूर जिले के जो कि बिनोत कुमार जी जाउनपूर के उस जिले से हैं जो कि जाउनपूर जिले में एक गाहों है माध्योपूर और उस माध्योपूर गाहों में इतने आईएस इतना सिच्छा का जो जोती है जो सिच्छा का विकास है और जौनपूर जिले में जैसे की कहा गया है सिच्छा की जनरी सावित्री अबाई फूले और जो कि एक बराबर समता मुलक अधिकार देने का काम किये और दिन दुखियों के मसीहा दिन दुखियों के भगवान तथागत कौतम बुद्ध भगवान के रास्ता जौनपूर के धर्ति से हमारे बीच में है बड़े भाई वीनोत कुमार जी जो कि अंबेटका सहाब जी के विचारधारा को कहां तक इन लोगों ने अब उनके विचारधारा को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा डिके सागर न्यूज चैनल को मैं बताना चाहूंगा डाक्टर में बेटकर उनकी मृत्तु हुई बावसा मृत्तु होने से पहले जोनपूर को आने को कहा था एकती दिसंबर को तो उसी को प्रेड़ा लेके आज जोनपूर बुद्धिज पर्मान का ब्रठाकुर का जातिक लोग आशरकाई नौकरी में नौकरी में गए हैं तो मैं बताना चाहूंगा बुद्धिजम का बात है तो हमारा जो संग्ठन है जागरती से वह समीत है नेकडूर है भारती बहुत महासबा है लाट बुद्धा क्लब है तुमां संगठनो मुझे कि जो जौनपूर जिला का माध्वपूर गाउं है उसमें काफी आईएस के अधिकारी है तो उनका जो कैटेगरी सामाजी गवर्ग है तो क्या है उसको जानना चाहेंगे तो यह आजादी के पहले से ही एक मुस्थपा करके पहली बार वहां से गाउंस निकले गाउ तो एक बात आउर आप से जानना चाहते हैं वीनोजी कि आप लोग जौनपूर के जितने भी लोग हैं अमेटका साहब का जो विचार धारा है बहुत अच्छे ठंग से माने कर रहे हैं उनके उस पर आपका क्या कहना है जन पर जोनपूर में अगर बाहित प्रतिक्दिया को आप लेंगे तो हम जिस गाओं में पैदा हुए हैं वह एक पूरे देश का इकलावता गाओं है कि जहां बाइस प्रतिक्दिया को पालन होता है है आप जोनपूर से ही अगर आप भारती बहुत महासभा के प्रदेश पाध्ध्यक्ष हैं अगर देखेंगे तुमाईर राम रमेचंद गौतम जी जोनपूर के ही हैं लाट बुद्धा कलब के प्रदेश पद्ध्यक्ष रामनाज भारती जोनपूर के ही हैं यह आप कह सकते हैं जोनपूर बुद्धिजम का अम्बेटकर वाद का गार माना जाता है एक बात और सरकि आप लगभग बीस वर्शो से देश में जीदेसों में आप भोम रहे हैं टहल रहे हैं तो आपके जोनपूर से निगल करके सामाजी संगठन के माध्यम से देश में विदेश जा रहा हैं और काम कर रहा हैं लेकिन उस से आपके जाऊनपुर के जो हमां लोग हैं उन लोगों को किया असर पड़ रहा है आपको पताना चाहूंगा कि मैं 20 साल से देश बीदेश में चीन में जपान में मंगोलिया में नेपाल में मुझे जाने की मौक मिल्या देश के जो बड़े-बड़े पदोपे हैं मुझे पतानमंत्रिक साथ, राश्पतिक साथ, कई मुखमंत्रियों साथ, योनायों का अध्यक साथ, मैंने कई साथियों साथ मैंने दलित मुद्दे को लेकर, हम बेड़कर मिश्वन को लेकर मैंने बात किया, उस बात से मैंने एक साथ अपना पैट बना रहा है तो अमबेटकर विचारधारा को फिला रहा है और एक चीजा हो आप से हम जानना चाहते हैं बिनोजी कि जो डाक्टर भीमरा अमबेटकर साहब जी द्वारा बाबा साहब जी द्वारा जो लिखी भारति समयधान है उस पे आपकी क्या राय ह और आपके जोनपूर के लोगों की क्या राय है डाक्टर अमबेटकर अकेले थे पुरा जिसमें हमारा समाज अनपर था ये भी पढ़ा लिखा बेक्ती नहीं था डाक्टर अमबेटकर ने अकेले बंदू बिगरतो तलवार के लड़कर हमको सम्विधान तहत हमारे रच्छ मैन हैं आज हमको जरूरत है बाबा साहब के दिये सम्विधान के रच्छा करना उसके लिए हमें बाबा साहब ने एक ओड का अधिकार दिया है यह मौका है इसमें 2024 का चुना होने जा रहा है हमें ऐसा देखना है कि अधिकार के लिए एक ओड का हमको प्रियोक करना चाहिए तो हमारे मद्दाता जागरुत्ता का रही बात हमारे फंख्ठन की और हमारे फंख्ठन बाबा साहब के मिसंद को भारति संभधान के रच्छा के लिए जनपज जौनपुर नहीं प्रुवांचल के कौने-कौने में हमारे फंख्ठन काम कर रहा है जो अदितने लोग आप इत जो दिन है आप जतीत कर रहे हैं तो आपको इसमें कैसा लग रहा है मुझे बहुत सुकून मिल रहा है कि मेरा 20 साल का रिकार्ड 20 साल की मेना है ताज मेरी लगवाट 40 साल की हो रही है 20 साल हमने जो संगर्स किया है हमारे शंगहर्स का प्यास है बहुत सारे बच्चे आज नवकरी में गए हैं बेयापार्म गए हैं बिजन्स में आये हैं हमारे संगहर्सों की देन है आज बहुत फारी लड़कियां जो आज प्रोष्ट ग्रिज़ूसन कर रहे हैं वह पढ़ कर आज एक मुकाम पा रही हैं आ करते आज मुझे इतना लोग न जानते अ जिस दिन मैं मरूँगा तो मेरे नाम लेने वाले एक नहीं दो impedent लोग मेरे नाम लेने वाले होंगे ऑक मुझे बहुत सुकुन मिलता है जो मैं समाजी कारी में समाजी फिल्ड में आया बावा साहब की देन है जो हम लोग आज यहां पर आए बहुत धन्यवाद पिनोजी जो कि आपने आज डेके सागर नियूज हमारे चैनल में आये और अपना अपना किमती समय दिये और हम आपसे फिर आप इच्छा करते हैं कि हम फिर आपके साथ में बने रहेंगे